हाय एवरीवन, स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल grahany garden blogs में। और दोस्तों आज हम लोग दो दो सेलिब्रेशन करने वाले हैं, एक तो पूरे फैमिली के साथ में और दूसरा सेलिब्रेशन करने वाले हैं मेरे यूट्यूब फैमिली के साथ में। लेकिन वो आपको सरप्राइज मिलने वाला है, तो सरप्राइज में मैं आप लोगों को कैसे सेलिब्रेट कर रहे हैं वो सारा आप लोगों को दिखाने वाली हूँ। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि फर्स्ट सेलिब्रेशन कौन सा करने वाले हैं और सेकंड सेलिब्रेशन जो होने वाला है वो तो बहुत ही धमाकेदार होने वाला है। आप फुल एंजॉय करने वाले हैं आज के ब्लॉग में।
दोस्तों ऐसे छोटे छोटे पल तो सभी के लाइफ में आते हैं, बस इसे एंजॉय करने का तरीका अलग-अलग होता है। आज हम लोग भी कुछ अलग तरीके से एंजॉय करने वाले हैं, तो इसीलिए आज बड़ी वाली बेटी मुझे कुछ अपने तरीके से तैयार कर रही है और छोटी वाली बेटी भी कुछ अपने हिसाब से तैयारी कर रही है कि किस तरीके से हमें आज का सेलिब्रेशन कंप्लीट करना है। तो बस जैसे ही हम लोग तैयार होंगे उसके बाद में देखते हैं कि सारी तैयारी जब हमारी हो जाएगी तो एक नए तरीके से किस प्रकार से हमें करना चाहिए, क्योंकि हमारी जो लाइफ होती है जब बच्चे छोटे होते हैं तो कहाँ का एंजॉयमेंट और कहाँ की सालगिरह, मतलब कुछ भी हम लोग नहीं कर पाते हैं। लेकिन जैसे बच्चे बड़े होते हैं तो वो फिर अपने हिसाब से प्लान करते हैं, तो वो उसके लिए भी हमें सबसे ज़्यादा खुशी मिलती है कि जैसे ही बड़े बच्चे होते हैं तो अपने मम्मी पापा के लिए इस प्रकार से अगर तैयारी करते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। तो देखिए यहाँ पर सारी तैयारी बड़ी वाली बेटी कर रही है और छोटी वाली बेटी अब तैयार हो रही है, क्योंकि इसके पहले की जो तैयारी थी उसने पास सारी कंप्लीट कर ली थी। और यहाँ हमारा छोटू जैसे टीटू है वो भी घूम रहा है, मतलब हमारा नाती है। और बड़ी वाली बेटी भी यहाँ अपनी केक की तैयारी कर रही है। और सबसे ज़्यादा खुशी दोस्तों जो मैंने आज यूट्यूब पे जैसे मेरी जर्नी चालू है और आप लोगों के इतने सपोर्ट से, प्यार से जो मेरे टेन सब्सक्राइबर कंप्लीट हुए हैं उसका भी सेलिब्रेशन है, साथ में हमारी शादी की सालगिरह भी है। मतलब दोनों मोमेंट इस तरीके से एक ही दिन कंप्लीट हुए हैं, तो बहुत बहुत ही ज़्यादा खुशी है। और साथ में हम लोग इस बार का सेलिब्रेशन अपने नए घर में करने वाले हैं, मतलब खुशियाँ ही खुशियाँ है, ये मान के चलिए। तो अभी तक हम लोग जो छोटे से घर में पूरे फैमिली के साथ में रहते थे, बस छोटी मोटी जगह पे हम लोग थोड़ा बहुत ऐसे इंजॉय कर लेते, जैसे केक कटिंग वगैरह ऐसे कर लेते थे, लेकिन बहुत कम, क्योंकि जो जब बच्चे होते हैं तो बच्चों के सारे फंक्शन हम लोग सेलिब्रेट करते हैं, लेकिन हमारे लिए हम लोग कभी सोचते ही नहीं है। लेकिन आज बच्चों ने हमारे लिए सोचा है तो बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है और उनके हिसाब से आज हम लोग हमारी सालगिरह तैंतीसवीं सालगिरह मनाने जा रहे हैं और साथ में मेरे टेन सब्सक्राइबर हुए हैं, क्योंकि यूट्यूब की जर्नी दो साल पहले ही मैंने चालू किया था और आज टेन थाउजेंड मतलब टेन के मेरे सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुके हैं। नया घर भी हमने इसी साल लिया है, तो मतलब खुशियाँ ही खुशियाँ हैं और इन खुशियों को हमें जीने का एक अलग ही अंदाज़ मिल चुका है। मतलब सभी के चेहरों पे खुशियाँ ही खुशियाँ है और पूरी फैमिली यहाँ हमारे साथ में है और वाकई में हमने इस साल की जो तैंतीसवीं सालगिरह मनाई है एकदम अलग तरीके से मनाई है और साथ में बच्चे तो खुश है ही, लेकिन उनसे ज़्यादा खुशी हमें मिली है, क्योंकि बच्चों ने जो आज हमें इस तरीके से खुशियाँ दी है ये हमने कभी सोचा भी नहीं था और ना ही हम लोग कभी सोचते हैं कि बच्चे हमारे लिए इतना प्लान कर सकते हैं। तो हमें बहुत ज़्यादा खुशी हुई। तो बस हमारे जो तैंतीसवीं सालगिरह की यहाँ पूरी तैयारी तो कंप्लीट हो चुकी है और बस थोड़ी सी हंसी मजाक तो चलती ही रहती है जब पूरी फैमिली साथ में मिलती है तो। और अब चलिए हम लोग केक कटिंग करते हैं। तो सालगिरह का भी केक हमारा यहाँ रेडी है और टेन सब्सक्राइबर जो मेरे आज कंप्लीट हुए हैं उसका भी केक रेडी है। और केक भी मतलब इस तरीके से मतलब सरप्राइज किया था कि हमें विश्वास ही नहीं था कि इस तरीके से हम लोग इस साल सेलिब्रेट करने वाले हैं, बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था। और केक तो मतलब मान के चलिए कि जब से हमारे घर में टीटू आया है, मतलब हमारा नाती आया है, तब से हमने आज तक कोई भी किसी का भी जन्मदिन हो, चाहे मौसी का हो, मम्मी पापा का हो या फिर मामा का हो, नाना नानी का, किसी का भी जन्मदिन हो, केक तो उसी ने ही काटा है। क्योंकि छोटे-छोटे ऐसे फंक्शन हम लोग जब घर में करते हैं तो सारे फैमिली के साथ में करते हैं, तो केक तो बस उसी के आ, मान के चलिए हिस्से में जाता है और केक भी वही काटता है, क्योंकि खाता नहीं है लेकिन काटने का बहुत शौक़ है। और वैसे भी छोटे बच्चों को आ, साथ में ऐसे मतलब छोटे बच्चे के साथ में ऐसे सेलिब्रेट करते हैं तो और भी ज़्यादा खुशी मतलब हमको होती है। और खुशियाँ क्या है, जब पूरी फैमिली अगर एक साथ होती है तो खुशियाँ तो डबल हो ही जाती है। तो दोस्तों आज बहुत ही अच्छे तरीके से हमने एंजॉय किया है।
I hope आप लोगों को भी आज का हमारा सेलिब्रेशन या मेरा आज का जो ब्लॉग है वो आप लोगों को भी बहुत पसंद आया होगा, क्योंकि ऐसे मतलब छोटे-छोटे जो हम लोग सेलिब्रेट करते हैं तो अपने परिवार में एक प्यार बढ़ता है। बस उसी के लिए ये सारी चीज़ें हम लोग करते हैं और सभी लोगों ने फैमिली में ऐसे करना ही चाहिए, क्योंकि इससे हमारा और प्यार डबल होता है। खैर ऐसा तो है ही नहीं कि बच्चे मम्मी पापा को प्यार नहीं करते हैं या मम्मी पापा नहीं करते हैं, लेकिन ऐसे छोटे-छोटे फंक्शन अगर हम लोग करते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ बस हमारा केक कटिंग होने के बाद में हम लोग आज हमारा प्लान है कि खाना भी हमें घर में नहीं बनाना है, बस बाहर आज होटल में जाना है, क्योंकि डेली घर में हम लोग सुबह से शाम तक, एक हाउस wife जो होती है सुबह से शाम तक घर में काम करते ही रहती है और सभी लोगों का ध्यान रखते हुए वो टाइमली सारा कुछ करती है। तो आज हमारा प्लान था कि आज केक कटिंग करने के बाद में, मतलब पूरा फंक्शन हमारा कंप्लीट होने के बाद में फिर हम लोग होटल जाएंगे और वहीं खाना वाना खा कर फिर हम लोग वापस घर आ जाएंगे। तो देखिए अभी तो बस हमारा केक कटिंग हो चुका है और देखिए जैसे ही टीटू के सामने केक ले गया बस उसने पीछे मुंडी कर ली, क्योंकि ये कभी भी केक नहीं खाता है। अब ये हम लोगों को नहीं पता है कि उसे मीठा पसंद नहीं है या फिर केक पसंद नहीं है। तो दोस्तों आज बहुत बहुत ही ज़्यादा खुशी हुई है। और ये देखिए अब हम लोग आ गए हैं यहाँ खाना खाने के लिए, लेकिन ये खाना तो खाता बहुत कम है, लेकिन बस ऐसे जैसे चूट मूट ये कुरकुरे वगैरह या फिर जैसे स्नैक्स वगैरह ये बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो बस सभी के फरमाइश पे आज खाना भी हम लोग यहाँ खाने वाले हैं। बस पहले स्टार्टर्स मंगा लिया है ताकि जब हमारा खाना आए तब तक के हम लोग और एंजॉय कर सके, बातें कर सके और हंसी मजाक कर सके, क्योंकि बहुत अच्छा लगता है। कभी-कभी ऐसा मौका मिलता है, मतलब कोई कोई के ओकेशन ही रहता है जिससे कि हम लोग ऐसे सेलिब्रेट करते हैं। तो अभी हमारा टीटू तो खा रहा है आलू के चिप्स, क्योंकि उसे बहुत पसंद है और पता नहीं क्या बोलते हैं फ्रेंच फ्राइज, बस उसी के लिए हम लोग बहुत हंसी मजाक कर रहे थे, क्योंकि ऐसे मतलब छोटे-छोटे जो शब्द होते हैं, लफ्ज़ होते हैं, छोटे बच्चों के मुंह से सुनो तो बहुत अच्छा लगता है। तो बस अब टाइम पास भी हो रहा है हमारा, क्योंकि अभी हमारा तो खाना आया नहीं है, बस स्टार्टर्स से चालू किया है। तो अभी सबसे पहले तो बच्चों का ही ख्याल रखना पड़ता है, तो बस सबसे पहले स्टार्टर्स टीटू के लिए मंगा दिया है और वो एंजॉय कर रहा है। साथ में सभी लोगों को एक एक पीस देकर भी उसने हमें खिलाया है, मतलब अच्छा लगा है, क्योंकि बच्चे कभी भी कोई कोई चीज़ बिल्कुल उनकी जो पसंद की होती है तो देना पसंद नहीं करते हैं, लेकिन जब उनका जब तक के मन नहीं भरता है तब तक के वो किसी के हाथों में नहीं जाने देते हैं। तो देखिए यहाँ स्टार्टर्स ख़त्म होने के बाद में हमारा खाना भी यहाँ कंप्लीट आ चुका है, मतलब और सभी का आज हमने पसंद का खाना यहाँ मंगाया है, खाया है और बहुत बहुत ही अच्छे से सेलिब्रेट किया है। तो दोस्तों आप लोगों ने भी बहुत इंजॉय किया होगा आज के ब्लॉग में। तो दोस्तों आज का मेरा ब्लॉग आप लोगों को कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए, और आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी ना जाए, क्योंकि मेरे डेली लाइफ के डेली रूटीन के ऐसे daily vlog मैं डालते ही रहती हूँ, ताकि आप लोग भी इंजॉय कर सके। क्योंकि हम लोग इंजॉय करते हैं तो आप लोगों को भी इंजॉय करना चाहिए। बस इसीलिए हम लोग हमारी ऐसी डेली रूटीन शेयर आप लोगों से करते रहते हैं। तो दोस्तों देखिए यहाँ हमारी पूरा आज का ब्लॉग जो था कंप्लीट हो चुका है। I hope मिलते हैं ऐसे न्यू ब्लॉग में।